Hello everyone, welcome to Zorawar classes. Myself Kapil Sandilya और मैं आपको EVS का पोर्शन करवाने वाला हूं। आज हम डिस्कस करने वाले हैं इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना से लेकर और फाइनल जब भारत आज़ाद होता है उसके बीच में जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें इससे रिलेटेड होती हैं वो सारी चीज़ें हम क्वेश्चन के आंसर क्वेश्चन के रूप में देखेंगे। और थोड़ा बहुत टेन क्वेश्चन हमने इसमें लिए हैं, उन टेन क्वेश्चंस के साथ हम कोशिश करेंगे कि थर्टी टू फोर्टी क्वेश्चन हमारे कवर हो जाएं और पूरा ये सेशन जो है इंडियन नेशनल कांग्रेस से रिलेटेड वो कवर करने की कोशिश करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन से हम स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन हमारा जो है वो है, who was the viceroy at the time of formation of India Indian National Congress. भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के गठन के समय भारत का वायसराय कौन था? तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है। ये सब क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमने सेलेक्ट किए हैं। ये हमेशा एवरग्रीन रहते हैं जो एग्जाम में आते रहते हैं, हर एग्जाम में आते रहते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के गठन के समय पर भारत का वायसराय कौन था? सबसे पहले हम देख लेते हैं कि वायसराय 1858 में ब्रिटिश एक्ट ऑफ 1858 बहुत इंपॉर्टेंट एक्ट है। इसके अंदर जो गवर्नर जनरल होते थे, Bharat governor general of India, उसके पद को खत्म करके उसकी जगह पर वायसराय ऑफ इंडिया स्टार्ट कर दिया गया। 1857 में और 1858 इस दौरान जब जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति चल रही थी, रिवोल्ट ऑफ 1857 चल रही थी, उस समय पर लॉर्ड कैनिंग भारत के गवर्नर जनरल थे और बाद में वही पहले वायसराय बन जाते हैं भारत के। तो ये टर्म हमने यहाँ क्लियर की कि वायसराय क्यों कहा जा रहा है। लेकिन अब हम बात कर रहे हैं राष्ट्रीय कांग्रेस के बारे में और ये समय है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की गई थी 1885 में। इसकी स्थापना हुई थी मुंबई में। पहले जो स्थान चूज किया गया था वो पुणे था, लेकिन पुणे में हैजा फैल गया, कोलेरा हो गया, तो इस आउटब्रेक की वजह से इमरजेंसी में इसका प्लेस चेंज कर दिया गया, मुंबई शिफ्ट कर दिया गया और अरेंजमेंट जो किया गया वो किया गया गोकुल तेजपाल संस्कृत कॉलेज।
तो यहाँ पर गोकुल तेजपाल संस्कृत कॉलेज में जो है इसका सेशन बुलाया गया, पुणे को बदल दिया गया। तो इसलिए फर्स्ट सेशन जो नेशनल कांग्रेस का हुआ 1885 में मुंबई में हुआ। तो उस समय भारत के जो वाइसराय थे वो डफरिन थे। डफरिन से रिलेटेड बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। डफरिन जो है वो खुश नहीं थे इसकी स्थापना से। हालांकि जब इसकी स्थापना की गई थी तो डफरिन सोच रहे थे कि इसकी स्थापना से शायद उनकी कुछ परेशानी दूर होगी, लेकिन बाद में पहले ही सेशन में उनको पता चल गया कि परेशानी दूर होने वाली नहीं है। पहले डफरिन भी सपोर्ट में थे इसके एस्टेब्लिशमेंट में, और इसी वजह से जो ब्रिटिश थे, British, British East India government थी, वो इसके जो स्थापना की जा रही थी उसमें कोई भी अड़चन पैदा नहीं कर रही थी। उसका क्या रीजन था वो हम एक दो क्वेश्चन बाद जब पूरा चीज़ें क्लियर होंगी तब आपको बताएंगे। तो हमारा आंसर हो गया डफरिन। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ें। 1885 में जब बॉम्बे में आयोजित भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला सत्र चल रहा था तो उसमें कितने प्रतिनिधियों की संख्या थी? The number of delegates who attended the first session of Indian National Congress held in Bombay in 1885। तो मुंबई का नाम पहले बॉम्बे था और बॉम्बे पूरा प्रेसिडेंसी थी। बॉम्बे के अंदर महाराष्ट्र भी था और गुजरात भी था। तो आज के समय की मुंबई देखें तो एक छोटा सा प्लेस है, लेकिन पहले बॉम्बे प्रेसिडेंसी जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के अंडर जो प्रेसिडेंसी थी बॉम्बे, उसमें महाराष्ट्र भी था और गुजरात भी था, एक बड़ा एरिया था। तो बॉम्बे के, मुंबई के गोकुल तेजपाल संस्कृत कॉलेज में जो सेशन हुआ 1885 में, उसमें कुल कितने प्रतिनिधियों ने भाग लिया था? तो इसका सही आंसर है 72 डेलीगेट्स थे जिन्होंने भाग लिया था इस सेशन के अंदर। तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और बार-बार पूछा जाता है। 72 डेलीगेट्स थे और यही इसके फाउंडिंग मेंबर भी हैं। तो आपसे ये पूछ ले कि कितने फाउंडिंग मेंबर थे, तो वो भी 72 ही थे, क्योंकि यही लोग वहाँ पे शामिल हुए थे और उसमें सेशन में भाग लिया और यही पहले सदस्य बन गए और फाउंडिंग मेंबर भी बन गए। इसके अलावा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो नाम है, वहाँ पर जो इस संगठन को स्थापित किया जा रहा था, तो नेमिंग की गई थी एक ऐसे व्यक्ति के द्वारा जिससे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। उनका नाम है दादा भाई नौरोजी। दादा भाई नौरोजी INDIAN NATIONAL MOVEMENT में बहुत इंपॉर्टेंट एक टॉपिक बन जाता है। इनको grand old man of India कहा जाता है। ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि grand old man of India कौन है। भारत के वयोवृद्ध पुरुष किसे कहा जाता है? दादा भाई नौरोजी। इसके अलावा फर्स्ट इंडियन जो ब्रिटिश पार्लियामेंट में इलेक्ट हुए, वो भी दादा भाई नौरोजी ही हैं। ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि वो फर्स्ट इंडियन कौन है, the first Indian who was selected in elected in British parliament, वो दादा भाई नौरोजी है। दादा भाई नौरोजी ने एक पुस्तक लिखी जिसका नाम है पॉवर्टी। ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है ये पुस्तक किसकी है, and un British rule in India. इस पुस्तक में उन्होंने एक थ्योरी दी जिसको कहते हैं ड्रेन ऑफ वेल्थ। इस टॉपिक को हम करवाएँगे जब हम दादा भाई नौरोजी का स्पेशल टॉपिक करेंगे। इस, इस पुस्तक के अंदर इन्होंने कहा कि जितना नादिर शाह लूट के लेकर गया है उतना तो अंग्रेज हर साल हमारे देश से लूट के ले जा रहे हैं। और उन्होंने बहुत सारे तरीके बताए कि किस किस तरीके से ये पैसा जो है, धन का बहिर्गमन हो रहा है, ड्रेन ऑफ वेल्थ हो रही है। तो ये टॉपिक, ये क्वेश्चन हमारा, इसका आंसर हो गया 72 डेलीगेट्स। इसके अलावा कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन भी हमने कर लिए जो इस सेशन से रिलेटेड हो सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले सचिव कौन थे? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जो है उसके फर्स्ट सेक्रेटरी या महासचिव भी कह देते हैं, first secretary of Indian National Congress was, यहाँ पे सेक्रेटरी की बात हो रही है ना कि प्रेसिडेंट की। प्रेसिडेंट यानी कि अध्यक्ष, तो सेक्रेटरी या महासचिव जो थे वो एलन ऑक्टेवियन ह्यूम थे, एलन ऑक्टेवियन ह्यूम। तो यही वो व्यक्ति हैं जिन्होंने, जिनको फाउंडर कहा जाता है कांग्रेस का। तो कांग्रेस के फाउंडर कौन हुए? A O Hume. A O Hume या एलन ऑक्टेवियन ह्यूम, इनको फाउंडर भी कहा जाता है और फर्स्ट सचिव भी कहा जाता है या महासचिव भी कहा जाता है। अब बात करते हैं जो हमने डफरिन की बात की थी। डफरिन ऐसा माना जाता है, एक थ्योरी है सेफ्टी वाल्व थ्योरी। ये थ्योरी कहती है कि डफरिन ने ही ए ओ ह्यूम, जो कि एक रिटायर्ड सिविल सर्वेंट थे ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के, सेवानिवृत्त थे, इनको कहा कि आप एक ऐसा पॉलिटिकल संगठन बनाइए जिससे ये जो पढ़े लिखे लोग हैं, क्योंकि जो अठारह सौ सत्तावन का जो क्रांति हुई थी उसमें पढ़े लिखे लोग जो है वो राजाओं का साथ नहीं दे रहे थे। वो सोच रहे थे कि 1857 की जो क्रांति है वो राजा अपने हितों के लिए लड़ रहे हैं, वापस से फिर से सामंती व्यवस्था आ जाएगी, वही राजतंत्र आ जाएगा, ठीक है, जो कि ठीक नहीं है। वो चाहते थे कि वो उनको ये भरोसा था कि अंग्रेज हमें जो है मॉडर्न बना रहे हैं और हमें डेवलप भी करने वाले हैं।
जैसा डेवलपमेंट जो है चल रहा है कहाँ पर, ब्रिटिश में या पश्चिम देशों में चल रहा है, वो ये सोच के चल रहे थे। लेकिन उनके ये सपने जो है वो चूर हो गए 1857 की उनकी नीतियों को देख के, अंग्रेजों की नीतियों को देख के। अब उनके अंदर आक्रोश था। अगर वो आक्रोश बढ़ेगा तो देयर विल बी रिवॉल्ट, क्रांति होगी। तो अंग्रेज चाहते थे कि इनका जो गुस्सा है किसी ऐसे मंच पर निकाल दिया जाए जिससे क्रांति ना हो। तो उसका मंच बनाने के लिए उन्होंने जो है राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना में उन्होंने अंग्रेजों ने सपोर्ट किया और एलन ऑक्टेवियन ह्यूम एक सेफ्टी वाल निकालने की कोशिश की, जैसे ज्वालामुखी होता है और उसमें जब लावा निकलता है नीचे से प्रेशर करके तो बहुत बड़ा विस्फोट होता है। उन्होंने कहा पहले से ही एक वॉल निकाल लीजिए जिससे थोड़ा गुस्सा निकलता रहे, थोड़ा सा लावा निकलता रहे और बहुत बड़ी क्रांति ना हो। तो यही सेफ्टी वाल थ्योरी के अंतर्गत कहा जाता है कि राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की गई और ये सोचते थे कि इसमें केवल सोशल इश्यूज को ही उठाया जाएगा, जो सोसाइटी के इश्यूज हैं उनको उठाया जाएगा। लेकिन उनका सपना ये टूट गया और उनकी आशा ये टूट गई जब पहले ही सेशन में 1885 में ही पॉलिटिकल इश्यूज को इस मंच पर उठा दिया गया और उसके बाद डफरिन जो है वो एंग्री हो गए और डफरिन ने कांग्रेस की आलोचना करनी शुरू कर दी, क्योंकि डफरिन उस समय पे वाइसराय ऑफ इंडिया थे। अब इसका हमारा आंसर तो हो गया एलन ऑक्टेवियन ह्यूम। बात करते हैं जॉर्ज यूले की। जॉर्ज यूले जो है वो first Christian president of Congress है। अब यहाँ पर इतना ही बताएंगे, उसके बाद हम कुछ और को इकट्ठा करके चार सेशन लगातार हमें याद रखने हैं, 1885 से 1888 तक के सेशन जो हमेशा हमें याद रहना चाहिए। और 1888 का जो सेशन है वो इलाहाबाद में हुआ था, जिसमें जॉर्ज यूले प्रेसिडेंट थे। ये सेशन हम, हम यहाँ पर इतना ही याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन थे? Who was the first president of Indian National Congress? Indian National Congress के पहले अध्यक्ष कौन थे? हम सभी जानते हैं कि भारत की राष्ट्रीय, ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना 1885 में हुई थी और इसकी स्थापना की थी ए ओ ह्यूम ने, वही इसके महासचिव भी थे। ठीक है, इसका नाम दिया था दादा भाई नौरोजी ने। इतना तो हम रिवाइज कर चुके हैं। लेकिन प्रेसिडेंट फर्स्ट कौन थे? फर्स्ट प्रेसिडेंट कौन थे? तो वो थे डब्ल्यू सी बनर्जी, व्योमेश चंद्र, ये फुल फॉर्म हो गई, ऐसे भी आ जाता है बनर्जी।
ठीक है, 1885 में व्योमेश चंद्र बनर्जी है और इससे पहले हम पढ़ चुके हैं 1888 में जॉर्ज यूले हैं जो कि फर्स्ट क्रिश्चियन है। नेक्स्ट क्वेश्चन में हम कुछ कंबाइन कर देंगे इन्हीं को और उसको कंप्लीट करेंगे जो हम समझाना आपको चाह रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, किसने कांग्रेस का उपहास किया था क्योंकि ये क्योंकि ये सूक्ष्मदर्शी अल्पसंख्यकों होने का प्रतिनिधित्व करते थे? किसने ये कहा? Who ridiculed Congress as representing only microscopic minority of the people. तो डफरिन ने कहना शुरू कर दिया जब उसकी ये योजना सफल नहीं हो पाई और उसको लगा कि ये तो बड़ा प्रॉब्लम करने वाली है, ये जो अभी ये ऑर्गेनाइजेशन जो एस्टेब्लिश हो गई है ये तो बड़ा प्रॉब्लम करने वाली है। तो इन्होंने कहा कि ये पैन इंडिया रिप्रेजेंटेशन नहीं कर रही। पैन इंडिया मतलब होल इंडिया को रिप्रेजेंट नहीं करती है पार्टी और ना ही सारी कास्ट को या रिलीजन को रिप्रेजेंट करती है। इन्होंने प्रोपोगेट करना शुरू किया कि ये पहले तो कहा हिंदू पार्टी है, फिर कहा हिंदुओं में भी पूरे हिंदुओं का ये रिप्रेजेंटेशन नहीं करती, ये माइनॉरिटी और वो भी माइनॉरिटी है जो कि माइक्रोस्कोपिक है, बहुत ही छोटी माइनॉरिटी को रिप्रेजेंट करती है, ये भारतीय लोगों की पार्टी नहीं है। इस तरीके से डफरिन ने यह कहना शुरू किया। इसके अलावा उसने कहा कि कांग्रेस जो है वो टोटरिंग कर रही है, लड़खड़ा रही है, ठीक है, डूबते जहाज की तरह है और मेरी अंतिम इच्छा है कि मैं इसको शांतिपूर्ण मरने में सहायता करूं। तो ऐसे ऐसे बयान इसने देने शुरू कर दिए थे, इसलिए डफरिन इंपॉर्टेंट हो जाता है और इससे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। The viceroy of India at the time of foundation of Indian National Congress in 1885 in Mumbai. हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा स्थापित किया, Indian National Congress was founded by, ये तो हम कर ही चुके हैं, फिर से रिपीट हो रहा है। Who founded Indian National Congress? Indian National Congress was founded by Allan Octavian Hume, A O Hume. अब हमारा जो है थोड़ा सा यहाँ पे हमें समय लगाएंगे। व्योमेश चंद्र बनर्जी 1885 में फर्स्ट प्रेसिडेंट थे। 1886 में सेशन होता है कलकत्ता, जो कि आज कोलकाता कहा जाता है, ठीक है। इस सेशन में जो अध्यक्ष थे वो थे दादा भाई नौरोजी। दादा भाई नौरोजी। मैं क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूं इसको आप देखना कि डफरिन ने कहा ये तो एक ही धर्म को रिप्रेजेंट करती है या माइनॉरिटी को रिप्रेजेंट करती है, लेकिन कांग्रेस क्या कर रही है। 1887 में मद्रास प्रेसिडेंसी, जो आज तमिलनाडु है और आंध्र प्रदेश, उसको मद्रास कंप्लीट को मद्रास प्रेसिडेंसी कहा जाता था। तो मद्रास में सेशन होता है 1887 में और उसकी अध्यक्षता करते हैं बदरुद्दीन तैयब जी।
और फाइनली 1888 जो हमने डिस्कस किया उसमें इलाहाबाद में इसको रिप्रेजेंट करते हैं, इसके प्रेसिडेंट बनते हैं जॉर्ज यूले। तो there was a message that this Indian National Congress is going to represent all the religion and all the region. First session Mumbai, second Kolkata, Calcutta, third Madras and fourth is Allahabad. तो ये किसी एक रीजन से रिलेटेड पार्टी नहीं है, पूरे इंडिया की पार्टी। दूसरा, पहले सेशन में जो अध्यक्ष थे वो उमेश चंद्र बनर्जी थे, ये एक हिंदू हैं। उसके बाद दादा भाई नौरोजी, ये एक पारसी हैं। मद्रास में फर्स्ट मुस्लिम बदरुद्दीन तैयब जी, तो 1887 में पहले मुस्लिम जो बने वो बदरुद्दीन तैयब जी थे और फाइनली 1887 में जॉर्ज यूले जो कि एक ईसाई थे। तो सभी धर्मों के लोगों के ये पार्टी है, ये रिप्रेजेंट करने की ये कांग्रेस का एक मैसेज था। तो एक अच्छा मैसेज था काउंटर करने के लिए ब्रिटिश थ्योरी को, जो कि इसको माइक्रोस्कोपिक माइनॉरिटी कहने की कोशिश कर रही थी और डफरिन के लिए ये एक झटके की तरह थी। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। इनमें से कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कभी भी नहीं रहे? Who among the following never became president of Indian National Congress? ये चारों पांचों ही नाम बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं। कैसे इंपॉर्टेंट हैं, इनसे रिलेटेड क्या क्वेश्चन आते हैं, एक बार देख लेते हैं। महात्मा गांधी केवल एक बार ही 1924 में बेलगांव सेशन था, Belgaum, this is a part in Karnataka. ये महाराष्ट्र और कर्नाटक के बाउंड्री पे एक पार्ट है बेलगांव। अभी मॉडर्न टाइम में देखें तो वहां पर एक सेशन हुआ 1924 में, केवल ओनली सेशन, एक ही सेशन जिसमें महात्मा गांधी जो है प्रेसिडेंट रहे। इसके साथ हम एक और सेशन याद रख सकते हैं जो कि अक्सर पूछा जाता है, फर्स्ट इंडियन फीमेल। अगर बात करें पहली फीमेल की 1970 में, 17 में ये फर्स्ट फीमेल जो थी वो थी एनी बेसेंट। एनी बेसेंट जो थी वो फर्स्ट फीमेल थी जो कि, अ, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की, अ, अध्यक्ष बनी। एनी बेसेंट आयरलैंड से रिलेटेड थी। इसके अलावा जो है थियोसोफ-, थियोसोफिकल सोसाइटी से भी वो जुड़ी हुई थी और उन्होंने जो है, अ, home rule, home rule movement भी चलाया था। तो ये सारी चीज़ें जो है एनी बेसेंट से रिलेटेड हैं। लेकिन 1917 में एनी बेसेंट जो है वो इसके अध्यक्ष बने और सेशन था कोलकाता। तो एक क्वेश्चन तो यही बन गया। अगर पूछे कि इंडियन कौन थी, फर्स्ट इंडियन फीमेल, तो वो है सरोजिनी नायडू। जस्ट महात्मा गांधी जी जिस साल रहे हैं उससे नेक्स्ट साल में Sarojini Naidu first Indian female.
क्योंकि वो गांधी जी की फॉलोअर थी तो इसको गांधी जी के साथ जोड़ के जो है हम अच्छे से याद रख सकते हैं, स्पेशल एफर्ट करने की जरूरत नहीं रहेगी। उसके बाद दूसरा ऑप्शन हमारा है सुभाष चंद्र बोस। सुभाष बाबू से रिलेटेड जो है हमारा बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जा रहा है हाल ही में, आज के आजकल के एग्जामों में भी बहुत पूछा गया है, दिल्ली पुलिस हो या एसएससी हो। सुभाष से रिलेटेड दो सेशन हमें याद रखने हैं, 1938 और 1939। 1938 में जो सेशन हुआ वो हरिपुरा में हुआ, हरिपुरा सेशन, जिसमें सुभाष चंद्र बोस अध्यक्ष बने। हरिपुरा आज के समय पे देखें तो गुजरात में है, it is situated in Gujarat. Next session, क्योंकि सुभाष चंद्र बोस की गांधी जी से नहीं बनती थी, इनकी आइडियोलॉजी दोनों की अलग थी, तो इसी वजह से 1939 में ही जो आइडियोलॉजी डिफरेंस बन गया था उसकी वजह से गांधी जी दूसरे कैंडिडेट को सपोर्ट कर देते हैं, जिसका नाम है पट्टाभी सीतारमैया। तो पट्टाभी सीतारमैया जो कैंडिडेट हैं गांधी जी के सपोर्टेड हैं, इधर से प्रेसिडेंटशिप के लिए खड़े हो जाते हैं सुभाष चंद्र बोस फिर से, और वो क्या करते हैं, इनको हरा देते हैं और वो फिर से प्रेसिडेंट बन जाते हैं। और ये सेशन है त्रिपुरी सेशन। त्रिपुरी एक स्थान है मध्य प्रदेश में, तो ये इसको त्रिपुरी संकट भी कहा जाता है। This is also called Tripuri problem. तो त्रिपुरी प्रॉब्लम जो है वो यही थी कि यहाँ पर पट्टाभी सीतारमैया जो कि गांधी के सपोर्टेड कैंडिडेट वो हार गए और सुभाष बाबू जीत गए। लेकिन क्योंकि बहुत सारे लोग गांधी जी को सपोर्ट करते थे तो वो सुभाष चंद्र बोस को सपोर्ट नहीं करते थे और इसी आइडियोलॉजिकल डिफरेंस की वजह से जो है वो रिजाइन कर देते हैं। तो यहाँ से क्वेश्चन पूछते हैं कि कौन से सेशन में रिजाइन किया और दूसरा पूछते हैं कि दो सेशन कौन से हैं। तो ये दोनों ही सेशन जो है इंपॉर्टेंट हो गए। उसके बाद यहाँ पर क्योंकि सपोर्ट नहीं किया गया तो सुभाष चंद्र बोस जो है रिजाइन कर देते हैं। तो पूछा जाता है कि कौन से सेशन के बाद सुभाष चंद्र बोस रिजाइन करते हैं और किस घटना के बाद वो 1939 में ही फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना करते हैं। फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना वो कलकत्ता में करते हैं। तो ये फॉरवर्ड ब्लॉक जो कांग्रेस से रिजाइन करने के बाद 1939 में ही सुभाष चंद्र बोस जो है स्थापित करते हैं। तो दोनों ही ऑप्शन हमारे कट गए क्योंकि ये दोनों प्रेजेंट रहे हैं। उसके बाद करते हैं गोपाल कृष्ण गोखले की बात। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है क्योंकि गोपाल कृष्ण गोखले 1905 जब बंगाल विभाजन हुआ तो मूवमेंट चला, बंग भंग मूवमेंट चला, जिसको वंदे मातरम मूवमेंट कहा जाता है, तो गोपाल कृष्ण गोखले उसके अध्यक्ष बने थे। इसके अलावा वो गांधी जी के पॉलिटिकल गुरु भी थे। वो अफ्रीका में मिलने गए थे महात्मा गांधी जी से जब वो वहाँ मूवमेंट चला रहे थे। इसके अलावा जब 1915 में गांधी जी आते हैं तब भी गोपाल कृष्ण गोखले उनको एक एडवाइस देते हैं कि पहले भारत को समझिए, साउथ अफ्रीका की तरह नहीं है, थोड़ा अलग है। तो एक साल तक इसका भ्रमण करते हैं 1915 से 1916 तक। तो इनके पॉलिटिकल गुरु कौन है? गोपाल कृष्ण गोखले। 1905 में वो वाराणसी सेशन में जो है अध्यक्ष बने। और इससे एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है कि किस सेशन में स्वदेशी मूवमेंट को सपोर्ट किया गया था। तो बंगाल विभाजन के खिलाफ स्वदेशी मूवमेंट चला था और ये 1905 में इसको सपोर्ट किया गया था। तो ये आंसर हमारा हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले मुस्लिम राष्ट्रपति अध्यक्ष कौन थे? ये राष्ट्रपति नहीं है, अध्यक्ष है। Who was the first Muslim president of Indian National Congress? There is problem in translation, तो हम इसको अध्यक्ष लिख लेते हैं, बार बार राष्ट्रपति पढ़ा जाएगा वरना। तो who was the first Muslim president, तो हम कर चुके हैं 1887 का टाइम, जब बदरुद्दीन तैयब जी मद्रास सेशन था, फर्स्ट मुस्लिम हमने देखा था। इससे पहले 1886 में कलकत्ता सेशन में दादा भाई नारोजी थे और 1885 में मुंबई सेशन में व्योमेश चंद्र बनर्जी थे, 1888 में जॉर्ज यूले इलाहाबाद सेशन में थे। ये क्वेश्चन जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, बार बार रिपीट होते रहते हैं। ये सारा सारा जो है इंपॉर्टेंट सेशन जो है वो हम डिस्कस कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस 1916 में जो लखनऊ अधिवेशन हुआ उसके अध्यक्ष कौन थे? Who was the president of Lucknow session of Indian National Congress of 1916? तो ये 1916 से पहले हमको समझना होगा कि 1907 एक सेशन हुआ जो कि सूरत सेशन था। सूरत गुजरात में तापी नदी के किनारे पर है। ये भी पूछ लेते हैं सारी चीज बता के कि 1907 में सूरत अधिवेशन हुआ और इसके अध्यक्ष थे रास बिहारी बोस। रास बिहारी बोस इसके अध्यक्ष थे। और इसी कारण जो है एक विवाद हो गया कि यहाँ पे डिमांड हो रही थी कि बाल गंगाधर तिलक, जो कि हमने पहले क्वेश्चन में देखा था कि सभी तीन ऑप्शन अध्यक्ष बन चुके थे, तो उसका आंसर बाल गंगाधर तिलक हो गया था, हम बताना भूल गए। लेकिन रास बिहारी बोस को बना दिया गया और यहाँ पर नरम दल और गर्म दल एक्सट्रीमिस्ट जो थे उनके बीच में जो है विवाद हो गया और कांग्रेस का विभाजन हो गया। इस विभाजन की वजह से कांग्रेस दो हिस्सों में बट गई। बाद में 1916 में जब दोनों ही हिस्सों को पता चला कि that was a game played by British, दोनों को डिवाइड करने का, और उससे किसी को भी फायदा नहीं हुआ, तो 1916 में एक सेशन हुआ लखनऊ सेशन, और उसके अध्यक्ष थे अंबिका चरण मजूमदार। इसमें दोनों ही धड़े फिर से मिल गए और इसी सेशन में जो है मुस्लिम लीग भी राष्ट्रीय कांग्रेस के साथ जो है लखनऊ में जो है वो मिलके ही सेशन कर रही थी, तो ये इंपॉर्टेंट हो गया। मोहम्मद अली जिन्ना जो है वो कांग्रेस के अध्यक्ष कभी नहीं बने, लेकिन वो कांग्रेस से रिलेटेड थे, 1919 तक ही जुड़े हुए थे। खिलाफत आंदोलन जब हुआ तो इन्होंने जो है कहा कि पॉलिटिकल मामलों में धर्म को नहीं लाना चाहिए, इसलिए वो कांग्रेस से रिजाइन करके चले गए। लेकिन बाद में वो खुद ही पॉलिटिक्स में धर्म को लेके आए जब वो मुस्लिम लीग से जुड़ गए। तो ये आंसर नहीं हो सकता है। सरोजिनी नायडू हमने देख लिया 1925 में हुआ था, इनका एक ही सेशन था जो कि कानपुर में था। उसके बाद एनी बेसेंट, ये फर्स्ट फीमेल है जो कि अध्यक्ष बनी नाइनटीन सेवन में, 1917 में कलकत्ता में, first female, this is first Indian female. तो ये आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में कांग्रेस के निम्नलिखित में से किस सत्र में स्वदेशी का संकल्प अपनाया गया, ये हम डिस्कस कर चुके हैं। तो हमारा जो सेशन है वो बनारस सेशन है 1905 का। तभी जो है बंगाल का विभाजन हुआ था। In which was the following sessions Indian National Congress the resolution of Swadeshi was adopted. तो ये स्वदेशी मूवमेंट चला था 1905 में और इसी में स्वदेशी मूवमेंट को अडोप्ट किया गया था, इसको अनुमति प्रदान की गई थी, समर्थन प्रदान किया गया था और इसके अध्यक्ष थे उस समय पे गोपाल कृष्ण गोखले। ये हम डिस्कस कर चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन तो खत्म हो गया, लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट चीजें जो हम डिस्कस कर सकते हैं 2-3 मिनट में वो देख लेते हैं। दो सेशन हमको और करने जरूरी हैं, वो दो सेशन हैं 1896 एंड 1911। 1896 का सेशन जो हुआ था वो कोलकाता में या कलकत्ता में हुआ था। दादा भाई नौरोजी, दादा भाई नौरोजी अगर आपसे पूछा जाए कि कौन सबसे ज़्यादा बार बने हैं तो दादा भाई नौरोजी ही हैं। वो 3 बार बने हैं। 1886 में कलकत्ता में ही था वो भी, 1896 में ये भी कलकत्ता में था, और 1906 ये भी कलकत्ता में। थोड़ा इस-, इसके बारे में पढ़ेंगे। तो ये सेशन में पहली बार Vande Mataram was sung, Vande Mataram song was first sung in that session. इस सेशन में इसको गाया गया था सबसे पहले। बंकिम चंद्र चटर्जी ने ये लिखा है। एक पुस्तक लिखी उन्होंने आनंद मठ। इस पुस्तक में ये, इस उपन्यास के अंदर ये सॉन्ग भी लिखा हुआ है। और ये आनंद मठ जो है वो सन्यासी विद्रोह से रिलेटेड है, सन्यासी रिवोल्ट। तो ये सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इसको हमने कर लिया है 1896 में। और 1911 का सेशन है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है ये भी। और सेम कलकत्ता में ही ये सेशन हुआ था और इस सेशन में सबसे पहले जन गण मन गाया गया था।
जनगणमन आप सभी जानते हैं कि ये रविंद्रनाथ टैगोर जी के द्वारा लिखा गया है। तो ये सेशन भी इम्पोर्टेंट है। अब बात करते हैं कुछ और ऐसी इम्पोर्टेंट चीज़ें जो क्वेश्चन में असल असल में बहुत सारी चीज़ें हमने डिस्कस कर ली है और लगभग सारी चीज़ें कंप्लीट हो गई है। एक 1906 रह गया है जिसको देखते हैं। 1906 सेशन कलकत्ता में हुआ था, कलकत्ता में, और इसकी अध्यक्षता की थी दादा भाई नौरोजी के द्वारा, प्रेसिडेंट थे। This was the first session in which Swaraj word was adopted. Swaraj word जो है कांग्रेस के प्लेटफॉर्म से इस सेशन में दिया गया था 1906 के द्वारा दादा भाई नौरोजी में। और इसका रीजन था कि क्योंकि नरम दल और गरम दल की खाई बढ़ती जा रही थी और इसी प्रेशर में 1905 में स्वदेशी लिया गया उनके प्रेशर में, उसके बाद स्वराज को अडोप्ट किया गया और फिर भी जब उनके बीच में विवाद हो गया तो 1907 में सूरत अधिवेशन, अधिवेशन में कांग्रेस में डिवीजन हो गया। तो ये जो सेशन है ये इससे क्वेश्चन पूछा जाता है। उसके बाद एक लास्ट इंपॉर्टेंट जो सेशन है वो 1929 का है। ये हुआ था लाहौर में। This session was held in Lahore at the coast of Ravi river. ठीक है, यहाँ पर गांधी जी द्वारा अंग्रेजों को अल्टीमेटम दे दिया गया था कि 11 पॉइंट जो है डिमांड्स रखी गई हैं उनको मान लिया जाए, अदरवाइज अब हम स्वराज नहीं पूर्ण स्वराज मांगेंगे, कंप्लीट स्वराज। तो कंप्लीट स्वराज का की मांग की गई थी 1929 के लाहौर अधिवेशन में। और इसी में 1930, क्योंकि ये दिसंबर में शुरू हुआ था, it was started in December, तो जनवरी 26 जनवरी 1930 को रावी रिवर के कोस्ट पे ट्राई कलर यानी कि तिरंगा झंडा फहराया गया और पूर्ण स्वराज दिवस मनाया गया। इस डे को उसके बाद 1930 से 1950 तक मनाते रहे और यही कारण है कि हमने अपना संविधान जो है कंप्लीट बना लिया था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, और इस 26 नवंबर को कॉन्स्टिट्यूशन डे या संविधान दिवस भी मनाया जाता है। लेकिन पूरी तरह से संविधान को लागू किया 26 जनवरी 1950 को, 1950 को, ताकि इस डे का इम्पोर्टेंस बना रहे। तो ये सभी चीज़ें थी, चीज़ें थी जो ज़्यादातर चीज़ें कांग्रेस के सेशन से रिलेटेड है। I hope आपको ये पसंद आया हो। तो नेक्स्ट टॉपिक के साथ हम फिर से हाजिर होंगे। तब तक इसको बार बार रिवाइज कीजिए। अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हमारे चैनल का नाम है ज़ोरावर, the zorawar classes. साथ बने रहने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।